आप सभी का मेरे वीडियो में स्वागत है और समूह की दीदी, आज हम आपको अपने इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि हर समूह से जो तीस तीस हज़ार रुपया लिया गया है तो उससे समूह को क्या फ़ायदा होगा, क्यों लिया जा रहा है तीस हज़ार रुपया। समूह ने तीस हज़ार रुपया सीआईएफ में से कटवा दिया है, कहाँ गया है और क्या इससे समूह को कोई लाभ होगा। पोषाहार फैक्ट्री लग रही है, पोषाहार बनाने के लिए कारखाना स्थापित किया जाएगा जिसमें महिलाओं को नौकरी भी मिलेगी। पोषाहार कारखाने में महिलाओं को जब नौकरी मिलेगी और उनको हर महीने का मानदेय भी दिया जाएगा। फिर तीस हज़ार जो समूह ने लगाए हैं उनका क्या क्या लाभ मिलेगा, तो पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में हम आपको समझाएंगे। वीडियो को एंड तक अच्छे से देख लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी के लिए। हमारे चैनल पर समूह से रिलेटेड और बहुत सारी वीडियोस हैं जिसमें हमने रजिस्टर लिखना, समूह की नौकरियां, समूह का फंड, पैसा, ब्याज, वापसी, लेन देन सब कुछ समझाया है। नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, उस पर क्लिक कीजिएगा और बहुत सारी वीडियोस हमारे चैनल पे देखिएगा। चलिए आज की वीडियो शुरू कर लेते हैं और आज हम लोग बात करेंगे पोषाहार बनाने वाली जो फैक्ट्री लग रही है उसके बारे में। अभी फैक्ट्रियां लगने के लिए सब जगह बाकी हैं, कहीं भी फैक्ट्री स्थापित नहीं हो पाई है। पैसा समूहों से जमा किया जा चुका है। अभी यहाँ गोरखपुर से भी आ, सूचना है कि वहाँ भी फैक्ट्री जल्द ही लगने वाली है। गोरखपुर में भी देखिए पैसा जमा हुआ है। वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, एंड तक हम आपको डिटेल में समझा देंगे कि क्या कैसे होना है। महाराजगंज यहाँ पे गोरखपुर में जो आंगनवाड़ी केंद्रों पर बांटी जाने वाली पंजीरी दलिया जिले में ही तैयार होगा, ऐसा सभी जगह हर जिले में लगने वाली है फैक्ट्री। स्वयं सहायता समूह के माध्यम से इसे तैयार किया जाएगा, यानी समूह की दीदी ही पोषाहार फैक्ट्री में काम भी करेंगी और ये सब सामान पोषाहार तैयार करेंगी, पैकिंग करेंगी। और समूह से जुड़ी महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने में काफ़ी मददगार व्यवस्था है और नियमित काम मिलने से उनकी आमदनी में इजाफा होगा और जनवरी में फैक्ट्री बननी शुरू हो जाएगी। तो गोरखपुर में जो फैक्ट्री बनने जा रही पोषाहार की, जनवरी में शुरू होगी। दो ब्लॉकों के 300 स्वयं सहायता समूह को इसमें शामिल किया गया है। करीब 3500 महिलाओं को रोजगार मिलेगा। कैसे मिलेगा हम आपको बताएंगे। तो एक फैक्ट्री में 300 समूह मिलते हैं और तीस तीस हजार रुपया जमा करते हैं। लक्ष्मीपुर और नौतनवा ब्लॉक में आंगनबाड़ी केंद्रों के लाभार्थियों के लिए राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत राशन मिलेगा। उसके लिए लक्ष्मीपुर में जनवरी 2022 में फूड फैक्ट्री में मशीन लगाने का कार्य शुरू होगा। फैक्ट्री निर्माण के बाद सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पर पोषण आहार एक ही स्थान पर बनेगा, जिसे बाद में केंद्रों में वितरित किया जाएगा।
उसकी क्वालिटी भी अच्छी होगी, सब कुछ अच्छे से देख के बढ़िया पैकिंग करके पोषाहार बनाया जाएगा। आंगनबाड़ी केंद्रों पर अब यहीं से पोषाहार जाया करेगा, जिसमें काफ़ी महिलाओं को जो है जॉब मिलने वाली है, क्योंकि जो मशीनें चलाएंगी, जो मशीनों में पोषाहार तैयार करेंगी, वहाँ पर भी महिलाएं समूह की नौकरी पाएंगी। और जो पोषाहार को स्थानों पर पहुँचाने का काम होगा, ये भी समूह के माध्यम से ही होगा। और जो फैक्ट्री स्थापित की जा रही है, फैक्ट्री में जो मशीनें लगेंगी, फैक्ट्री बनेगी, तैयार होगी, जितना टोटल खर्चा है वो सारा पैसा वो भी समूह की महिलाओं की भागीदारी है, उसमें तीस तीस हज़ार रुपया वो लगा रही हैं। जो इसमें नौकरी पाएंगी उनका वेतन कितना होगा और ये सब आप देख लीजिएगा। सभी मशीनें ऑटो ऑटोमेटिक होंगी। आजीविका मिशन के अंतर्गत इस संयंत्र में सारी मशीनें ऑटोमेटिक है। तीन भागों में बटे इस संयंत्र में प्रोडक्शन यूनिट, मिक्सचर टैंक और पैकिंग सेक्शन तीन भाग होंगे और विभिन्न प्रकार के पोषण आहार का निर्माण से लेकर पैकिंग तक का कार्य किया जाएगा। चावल एवं दाल के मिश्रण को एक निश्चित अनुपात में लेकर पोषण आहार दरिया बनाया जाएगा और पोषण आहार की जांच क्वालिटी कंट्रोल लैब में होगी। इसमें यह परखा जाएगा कि पोषण आहार में कितना प्रतिशत प्रोटीन है। करीब दो करोड़ की लागत से इस फैक्ट्री के निर्माण की सहमति मिली है। इस व्यवस्था का संचालन पंचायत एवं ग्रामीण विकास के अंतर्गत nrlm राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के स्वयं सहायता समूहों के माध्यम से किया जाएगा। तो जी हाँ, पूरी तरह से ये फैक्ट्री समूह के माध्यम से ही चलेगी। और जो गोरखपुर में फैक्ट्री लगने जा रही उसका नाम रखा जाएगा उदय प्रेरणा लघु उद्योग के नाम से संचालित होगा समूह के माध्यम से। और फैक्ट्री में समूह 20 योग्य महिलाओं का चयन पूर्ण कर लिया गया है। यानी कि वहाँ जो फैक्ट्री के अंदर महिलाएं काम करेंगी उसमें 20 महिलाएं लगेंगी और उनका चयन भी कर लिया गया है, जिन्हें प्रति माह आठ हज़ार रुपये मानदेय के तौर पर दिए जाएंगे। जी हाँ, जब फैक्ट्री के अंदर आपको काम करने के लिए चयनित की जाएंगी तो आपको हर महीने आठ हज़ार रुपये की सैलरी मिलेगी। यहाँ पर यह महिलाएं ही पोषण आहार का निर्माण करेंगी। लघु उद्योग होने वाले फायदे का दस प्रतिशत रकम समूहों में वितरित की जाएगी, जो फैक्ट्री स्थापना में तीस तीस हज़ार रुपये सहयोग के तौर पर दिए हैं। तो अब आप समझ गए होंगे इसमें क्या होना है। तीन सौ समूहों से तीस तीस हज़ार रुपया सरकार सी I F के पैसे में से कटवा रही है। उस तीस तीस हज़ार रुपये को जोड़ करके फैक्ट्री स्थापित की जाएगी, पोषाहार तैयार करने के लिए फैक्ट्री। और जब वो फैक्ट्री बन जाएगी तो उसमें काम भी करने के लिए महिलाएं ही होंगी समूह की, जो कि बीस महिलाओं का एक ग्रुप तैयार किया जाएगा, जो उसमें जो है अनाजों को साफ़ करना, उसका दरिया बनाना, उसको पोषाहार पैकेट तैयार करना, जो भी काम होगा वो सारा काम समूह की महिलाओं के द्वारा करवाया जाएगा। और ये बीस महिलाएं पढ़ी लिखी योग्य महिलाएं होंगी जिन्हें चयनित किया जाएगा। तो हर ज़िले में पोषाहार फैक्ट्री लगेगी। बहुत जगह लगनी बाकी है, पैसा जमा हो चुका है, कुछ जगह शुरू हो चुका है काम, कुछ जगह होगा। फिलहाल तो जनवरी से ही लगभग सभी जगह फैक्ट्री स्थापना शुरू होने वाली है।
तो इस तरह से आप समझ लीजिए कि समूह से जो तीस तीस हज़ार रुपया लिया है, जो समूहों ने इसमें तीस हज़ार रुपया अपना लगाया है, एक तरह से उन्होंने फैक्ट्री में अपना शेयर दिया है। और जब फैक्ट्री को जो लाभ होगा, जब कमाई होगी पैसे की, तो उसका दस प्रतिशत निकाल लिया जाएगा। उसमें जो भी पैसा बनता है वो उन समूहों को पैसा दिया जाएगा जिन समूहों ने तीस तीस हज़ार रुपया लगाया है। इस तरह से उन समूहों को लाभ मिलेगा। तो जो समूह होगा वो आपस में बांट लेंगी दीदियाँ उस लाभ के पैसे को, क्योंकि समूह ने पैसा लगाया है तो जो लाभ सरकार उनको देगी, मुनाफा देगी, तो वो सभी दीदियों का अधिकार होगा। और साथ ही जो तीस हज़ार रुपया सरकार ने काटा है सी I F के पैसे से, वो समूह पर उधार के तौर पे होगा और धीरे धीरे उस पैसे को वो उसी में से चुका देंगी। बाकी हर महीने उनको आमदनी मिलती रहेगी घर बैठे बैठे। तो ये फ़ायदा हुआ आपको तीस हज़ार रुपये लगाने का। एक तरह से सरकार ने आपको सी I F का पैसा दिया और आप सोचेंगे हम बिजनेस क्या करें, तो सरकार ने फैक्ट्री लगवाई और उसमें समूह को भागीदारी बनाया। इस तरह से फैक्ट्री समझिए समूह ने ही लगाई, समूह ने मिलकर तीन सौ समूहों की मिलकर वो एक फैक्ट्री लगी है। और जो महिलाएं उसमें चुनी जाएंगी कारखाने के अंदर काम करने के लिए, फैक्ट्री के संयंत्र के अंदर काम करने के लिए, उनको उनकी हर महीने सैलरी दे दी जाएगी, मानदेय दे दिया जाएगा काम करने का, तो उनको आठ हज़ार रुपये मानदेय मिलेगा जो उस पोषाहार को तैयार करने के लिए संयंत्र के अंदर काम करेंगी। तो आशा करती हूँ कि आपको समझ आ गया होगा कि बीस दीदी चुनी जाएंगी वो मानदेय पाएंगी और जो तीन सौ समूहों ने अपना पैसा लगाया है वो उसमें से अपना हिस्सा पाएंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ। कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो पूरा देखने का आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।